गुड मॉर्णिंग आपिवगन आज हम इस वीडियो में कलास 6 के चैट्र 8 डेसिमल के mc कुष्ट करेंगे next पिछली वीडियो में हमने 128 mc की उश किये थे गविज वीडियो में हम next mc कुष्ट करेंगे question number 9 से चुर्ब करेंगे question number 9 है 65 km 13 meter into km इसको किलो मिटर में चेंज करना है और डेसमल में लिखना है तो हम देखें के कैसे चेंज करना है इसको 65 किलो मेटर 13 मेटर तो डेसमल में चेंज करना है तो किलो मेटर में ही इसको लिखना है तो इसका अंसर कैसे निकलेगा 65 किलो मेटर है और 13 मेटर के में किलो मेटर में चेंज करना है तो वन मेटर में हम किलो मेटर देखेंगे 1 upon 1000 किलो मेटर होती है और 13 मेटर में कितने किलो मेटर होंगे 13 upon 1000 km तो इसको decimal में देखेंगे तो यह हमार पास 0.013 km आज़ेगा तो इसमें add कर देंगे 13 meter convert हो गया km के अंदर 0.030 अब इसको add करना है तो answer क्या आज़ेगा 65.013 तो option में देखेंगे 65.013 option में क्योंसी है यह first option के अंदर ही है तो first option के यह पर tick लगाएंगे next वाल है what is the decimal form of 4 upon 10 तो यहाँ पर 10 निका है जिखे तो एक 0 है एक ही 0 अपर तो इसका answer सिज़ाई पदल आजएगा 0.4 answer आजएगा next है the decimal form of 11 by 2 तो इसको आज़ेगा 11 upon 2 या तो हम नीचे denominator 0 की form में बनाना है तो नीचे 10 बन सकता है 5 से multiply करके 5 से नीचे करने है 5 से उपर करने है तो 55 upon 10 आजएगा तो आजएगा और एक हम डिवाइड इतरके भी कर सकते हैं 11 को उंदर रखके 2 से डिवाइड करेंगी 25 से 10 पिर बन आगया उपर डेसिमल लगाएगी यहां 0 लगाएगी 25 से 10 आंसर फिर भी वही आएगा तो आंसर 5.5 आया ओप्शन में देखेंगे 5.5 आप्शन में कहां पर है तो यहां पर C आप्शन में 5.5 है तो C आप्शन के उपर टिक लगाएगी आप त्री टूल आर शिक्स अपाउंड टैन तो आंसर हमारे पर जीरो पॉइंट अब नीचे टैन है एक ही जिरो है एक ही डिजिर है तो इस जीरो का सिक्स बंजेगा और वान का डेसिमल बंजेगा आगी अप्शन लगाएगी तो उसी आंसर हमारे पर यह हमारे पास पॉइंट के बाद जीरो है उसके बाद यहां पर जीरो.च इन है चो रो के बाद एक तर लो यहां पर 0 है तो यह एक्षिन के पर हम टिक लगाएंगे यह एक्षिन में 0.7 ग्रेटर है 0.008 08 सब्सक्राइब है नेक्ट वन है the decimal form of 11.235 तो यहां पर देखेंगे 11.235 कहां पर है यहां पर देखेंगे 11.235 नेक्ट वन है the digit at unit place in 24243.1 तो यहां पर देखेंगे नेक्ट वन है 7 रूपीज 5 पैसे in decimal form तो 7 रूपीज और 5 पैसे को decimal form में कहां देखेंगे 7 रूपीज और 5 पैसे तो हमना decimal form बनाने के लिए पैसे को रूपीज में convert करना है तो वन पैसा वन पैसे में रूपीज कितने होगे 1 रूपीज और 7 पैसे इकल टू रूपीज 7 रूपीज और रूपीज तो डेसिमल में चेज़ करेंगे उपर टू यह वन डिज़ेट है निचेज तो टू जीरो से तो हम एक जीरो आगे लिए रहेंगे प्लस 0.07 रूपीज तो अब इसको 7 रूपीज के अंदर एड़ करेंगे 7 रूपीज प्लस 0.07 रूपीज तो answer में हम आरे पास 7.07 रूपीज अनसर आज़ेगा तो option में देखेंगे吸 про जिखेंगे बाप 7.07 आप्शन है तो यहा पे देखेंगे तो यह 5 है यहां पर तो हम यहां 5 कर देंगे यहां पर हम 5 कर देंगे 5 है रेटमेंट के दर तो 7.05 एंसर आ जाएगा तो यहां पर option के दर 7.05 है 7.05 के पर ठिक लगा देगे अब इसको और भी शॉब कर सकते हैं लेकिन हम इसको शॉब करेंगे यह गलती ना हो और भी शॉब के जाए जाए इसको 300 प्लस 20 प्लस 3 प्लस 4 पॉन 10 प्लस 5 पॉन तो यह माद पास 323 बन गया अब माद लगाएंगे डैसिमल के बाद 10 आते हैं तो 10 का फॉर दिया हुआ है उसके बाद हंड़ साते हैं हंड़ का कुछ भी नहीं दिया हो तो 0 लगा लेंगे उसके बाद 1000 आता है तो 1000 का यह फाइव पॉन 1000 लिखा है तो यह 323.405 आंसर आ जाएगा तो option के अंदर हम देखेंगे 323.405 आंसर आ गया तो option के अंदर देखेंगे तो option के अंदर हमारे पास यह देखेंगे डी option में है तो दी option के अपर टिकल जाएंगे नेक्स वन है दर फ्रेक्शनल फॉर्म ऑफ 0.26 इसकी फ्रेक्शनल फॉर्म बतानी तो पहले हम इसके पॉइंट्स रिबूग करेंगे 0.26 है तो पॉइंट्स रिबूग करेंगे तो 26 बाए अन्डरर्ड आसेगा तो अब इसको हम और क cinquela तुभ कट करें क्हूंकी नीचे हमारे पास आंसर में सब की नीचे 50 है इसका मतलburg सीम्प्लर से प्रोम में इसको चेंज करना हुए तो यह इसका सीम्रर सेंट्स पॉम में चेंज करेंगे तो यह two get typically two one is और यह फाइज और जीरो थाटीन अपों 50 अंसर आगा है यहां पे हमारे 18 गॉश्टन प्लिट होगी है 9-18 नाइन ग्वेश्टन के इस वीडियो के अंदर आप यह आपको अच्छे से समझ आगे होगी और वीडियो कर आपने फर्स ताम देखे तो वीडियो को लाइक जरू करना है और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब जरू करना है और ज़ास ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है थेंक यू थेंक यू very much